हाय एवरीवन, आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो हम जानेंगे किस तरह से हम अगर हमारे सिस्टम में वाईफाई नेटवर्क शो नहीं हो रहे हैं Windows 7 में, तो उनको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, कैसे शो कर सकते हैं, इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए, हमारे सिस्टम में यहाँ पर देखिए वाईफाई आइकन ही शो नहीं हो रहा है, तो सबसे पहले हम इसको सॉल्व करेंगे। तो इसके लिए हम तीन मेथड अपनाएंगे। तो तीन मेथड में आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपके सिस्टम में जो वाईफाई नेटवर्क का आइकन है, वाईफाई नेटवर्क का सिग्नल है, वो शो होने शुरू हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला मेथड है, हमें यहाँ पर नेटवर्क आइकन है उस पर राइट क्लिक करना है और open network and sharing centre पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर चेंज एडेप्टर सेटिंग पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर जो वायरलेस नेटवर्क कनेक्शन है आपके में भी शो हो रहा होगा इस तरह का, तो यहाँ पर आपको देख लेना है कि डिसेबल तो नहीं है। देखिए हमारे में यहाँ पर डिसेबल है, तो इसको राइट क्लिक करके इनेबल कर देना है। जैसे हम इनेबल करेंगे तो यहाँ पर ये देखिए इनेबल्ड हो गया है, हमारा जो वायरलेस नेटवर्क कनेक्शन है इनेबल्ड हो गया है, लेकिन यहाँ पर वाईफाई आइकन नहीं आया है। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर तो आइकन दिखाई दे रहे हैं, लेकिन सिग्नल कोई भी यहाँ पर शो नहीं हो रहे हैं। तो हमारे में नेटवर्क आइकन, जो वाईफाई का नेटवर्क आइकन है वो शो हो गया है, लेकिन अभी सिग्नल कोई भी नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट मेथड की तरफ। तो मेथड है हमारा नंबर दो, उसके लिए हमें स्टार्ट मेनू पर जाना है और यहाँ पर टाइप करना है सर्विसेज। सर्विसेज टाइप करने के बाद हमें एंटर प्रेस कर देना है। जैसे हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर इस तरह का पेज ओपन होगा और हमें यहाँ पर सर्विसेज जो लोकल है इसको इसे हमें सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद हमें थोड़ा इसको एक्सपेंड कर लेना है और इसमें हमें एक चीज़ को फाइंड करना है, वो है डब्ल्यू लैन ऑटो कॉन्फिग। तो यहाँ पर हम किसी भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट करके डब्ल्यू एल टाइप करेंगे तो यहाँ पर हमारा डब्ल्यू लैन ऑटो कॉन्फिग आ चुका है। तो इस पर हमें राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके हमें इसकी प्रॉपर्टीज़ पर जाना है। प्रॉपर्टीज़ पर जाने के बाद हमें यहाँ पर देखिए स्टार्टअप टाइप में मैनुअल शो हो रहा है, तो हमें यहाँ पर इसको क्लिक करके ऑटोमेटिक पर सेलेक्ट कर लेना है और इसको हमें अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद हमें स्टार्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे हम स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर प्रोसेसिंग होगी और यहाँ पर हमें इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद हमारा ये स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब इसे हमें क्लोज कर देना है। क्लोज कर देने के बाद अब आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर हमारे में वाईफाई आइकन आ चुका है, लेकिन अभी नेटवर्क आइकन यहाँ पर शो नहीं हो रहे हैं। तो इसके लिए हम अब नंबर थ्री मेथड को फॉलो करेंगे।
तो नंबर थ्री मेथड के लिए हमें स्टार्ट मेन्यू पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमें सर्च करना है C M D. C M D type करेंगे तो यहाँ पर सी एम डी आ जाएगा। तो इस पर हमें राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आता है तो आप येस कर सकते हैं और नहीं आता है तो आपके सामने डायरेक्ट ये C M D command prompt open हो जाएगा। तो अब हमें यहाँ पर कुछ, कुछ कोड को पेस्ट करना होगा। तो ये कोड आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहाँ से भी आप इन्हें कॉपी कर सकते हैं। तो कोड है net S H space I N T space I P space reset. इतना टाइप करने के बाद आपको एंटर प्रेस कर देना है। जैसे एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर हमें अगली कमांड को टाइप करना होगा। तो अगली कमांड है net S H space winsock winsock space reset. और यहाँ पर हमें एंटर प्रेस कर देना है। एंटर प्रेस करने के बाद हमें यहाँ पर अब एग्जिट, एग्जिट प्रेस करके एंटर प्रेस कर देना है। उसके बाद ये हमारे C M D command prompt close हो जाएगा। अब उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारे कनेक्शन थे, देखिए यहाँ पर वायरलेस नेटवर्क कनेक्शन यहाँ पर आ चुके हैं। अब इसके बाद आपको इन सब तीनों मेथड को यूज़ करने के बाद आपको अपने सिस्टम को एक बार रिस्टार्ट कर देना होगा। उसके बाद ये आपकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी। तो, तो दोस्तों आपको ये तीनों कमांड को अच्छी तरह से देखकर फॉलो करना है, तभी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो पाएगी। तो सो आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके काफ़ी हेल्पफुल होगी। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।